Chhatarpur शहर के पेप्टिक टाउन में चल रहे पेप्टेक प्रोफेशनल्स लीग दो हज़ार चौबीस के डे नाइट क्रिकेट टूर्नामेंट में गुरुवार को तीन मुकाबलों के तहत चार टीमों की भिड़ंत हुई। पहला मैच रेवेन्यू टाइटंस और एम आर सुपर किंग्स के मध्य खेला गया, जिसमें रेवेन्यू टाइटंस ने जीत हासिल की, जबकि दूसरा रोमांचक मुकाबला रिलायंस डायमंड और श्री कृष्णा विश्वविद्यालय के बीच हुआ। इस मुकाबले को रिलायंस डायमंड ने अपने नाम कर लिया। पहले मुकाबले में एम आर सुपर किंग्स ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया था। एम आर के सलामी बल्लेबाज सत्यम पाठक द्वारा खेली गई पच्चीस बॉल पर छप्पन रनों की शानदार पारी की बदौलत टीम ने एक सौ आठ रनों का लक्ष्य खड़ा किया। लक्ष्य का पीछा करने उतरी रेवेन्यू टाइटन टीम के ओपनर बल्लेबाज के पी सिंह ने छब्बीस गेंदों में शानदार उनहत्तर रन बनाकर अपनी टीम को जीत दिलाई। के पी सिंह ने अपनी पारी में तेरह चौके और दो शानदार छक्के लगाए। के पी सिंह को इस मुकाबले का मैन ऑफ the match चुना गया। वहीं दूसरे मुकाबले में टॉस जीतकर रिलायंस डायमंड ने पांच विकेट खोकर दस ओवर में एक सौ तिरपन रनों का विशाल लक्ष्य खड़ा किया। टीम के बल्लेबाज धर्मेंद्र ने बाईस गेंदों में सात छक्के और छह चौके लगाकर पचहत्तर रनों की आतिशी पारी खेली। लक्ष्य का पीछा करने उतरी श्री कृष्णा विश्वविद्यालय की टीम चार विकेट खोकर एक सौ बत्तीस रन ही बना सकी। इस तरह से इस मुकाबले को रिलायंस डायमंड ने जीत लिया। मुकाबले के man of the match Reliance team के धर्मेंद्र रहे, जिन्हें बतौर अतिथि मैदान पर उपस्थित रहे पत्रकार राधेश्याम सोनी ने ट्रॉफी देकर सम्मानित किया। इस दौरान खिलाड़ियों ने इस आयोजन के संबंध में अपने विचार रखे।
आपका परिचय?
मेरा धर्मेंद्र कुमार वाल्मीकि हूँ, मैं रिलायंस डायमंड से खेलता हूँ।
आज आपने चौकी छक्कों की बारिश कर दी, कैसे क्या सोच के आए थे आज?
नहीं, मैं नेचुरल गेम है, मैं यहाँ पहले भी कई बार खेल चुका हूँ, मेरे को भी होम ग्राउंड जैसा है।
सबसे ज़्यादा टारगेट दिया आपने सामने वाली टीम को,
हाँ हाँ सर, मेरे सर ने शुरू में बोला था कि कुछ अलग करके दिखाएंगे, तो उसी को देख के खेला मैं।
क्या लग रहा है सामने वाली टीम चेस कर पाएगी क्या?
शायद कर ले,
कैसा रहेगा आपका आगे का प्रदर्शन आप लोगों का?
इससे भी अच्छा रहेगा।
तो आपका प्रैक्टिस वाला ग्राउंड है पे
हाँ, मैं पर, परमानेंट नहीं खेलता हूँ।
एम आर सुपर किंग की तरफ का कैप्टन हूँ।
आज मैच खेला गया है, आज आपको कैसा
महसूस तो बहुत अच्छा हो रहा है। एक्चुअली इतना अच्छा ग्राउंड और इतना अच्छा माहौल है इधर का, तो बहुत बहुत शानदार। और इनको पेप्टेक ग्रुप को बहुत बहुत बधाई इस आयोजन के लिए।
आपने क्रिकेट मैदान को लेकर और आयोजक को लेकर क्या कहना?
आयोजन नो डाउट बहुत अच्छा है। पेप्टेक ग्रुप को बधाई इस बार, और बहुत अच्छा ग्राउंड है, बहुत अच्छा माहौल है, मज़ा आता है खेलने में।
बीस साल से ज़्यादा उम्र के एज रखी गई है, क्या कहना चाहेंगे?
जी जी,
लाइफ टाइम कर दी।
हम लोग को मनोबल हम लोग मनोबल मिलता है, एक बूस्टअप होता है कि इस उम्र में आगे भी खेलना है और फिट रहते हैं। इसलिए युवाओं को यही है कि अपना मैदान में जाना चालू रखें, फिट रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे।
युवा को क्या?
Thank you.
ग्राउंड एक्सीलेंट, मेरा ग्राउंड परफेक्ट ग्राउंड है जिसपे हमने फर्स्ट मैच खेला था तो हमें उसका फील आया था ग्राउंड का, और उसका हमने भरपूर उपयोग किया और उसका आज रिजल्ट बहुत अच्छा रहा।
देखिए, chhatarpur में बहुत अच्छा ग्राउंड है और पेप्टेक ग्रुप के जो ऑनर हैं और पूरी टीम है वो बहुत अच्छे से सुसज्जित व्यवस्थित करके रखा है उन्होंने। निश्चित रूप से आयोजन बहुत ज़्यादा अच्छा है, शानदार है और अगले साल अगर ऐसे आयोजन होता है तो हम लोग फिर से पार्टिसिपेट करेंगे।
ग्राउंड एक नंबर ग्राउंड है और बहुत बहुत धन्यवाद विनय भैया के लिए, विनय चौरसिया जी, जिनने इतना बड़ा मंच और इतनी इतना बड़ा प्लेटफॉर्म हम लोग के लिए दिया, आ, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
पीपीएल के दसवें मुकाबले के दसवें सिक्के की ओर हम हैं, जहां पे श्री कृष्णा विश्वविद्यालय के सामने है रिलायंस डायमंड एक अद्भुत मुकाबला जिनके इधर तक हासिल होंगे, कहीं ना कहीं कहना होगा क्वार्टर फाइनल होगा।
अदरवाइज कौन इतना सोचता है कि हम लोग जैसे कि पहले पढ़ाई के टाइम पे छोड़ दिया ट्वेल्थ के बाद, फिर जॉब में आ गए, तैयारी की दस दस साल हम लोगों ने क्रिकेट नहीं खेला। ऐसे में हम लोगों के लिए इतना अच्छा प्लेटफॉर्म दिया कि हम लोग फिर से वो ऊर्जा जगा दी उनने हम लोगों में, और हम लोग खेल के लिए फिर से अग्रसर हो गए और खेलने आ गए।
इन दो टीम जीतेगी वो सेमीफाइनल में चले जाएंगे। पुलिस इलेवन यहाँ पे एक कंफर्ट जोन में है, तो अहम मुकाबला, अहम सिक्का हमारे मुख्य निर्णायक महोदय।
बहुत बहुत धन्यवाद उनके लिए।
और यहाँ पे कई बड़े बड़े टूर्नामेंट पहले भी हो चुके हैं, तो मेरे लिए नया ग्राउंड नहीं है, लेकिन पेप्टेक वालों के टूर्नामेंट्स बहुत ही सराहनीय रहते हैं, इसके लिए हम पेप्टेक ग्रुप का धन्यवाद करते हैं।
जिस उम्र के लोगों को क्रिकेट से संन्यास ले लिया जाता है, जिस उम्र में, तो इस उम्र के लोगों को यहाँ पर खिलवा खिलवाया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
अच्छा है, जिन लोगों के <laughs> मन में क्रिकेट का कीड़ा है, किसी कारणवश छोड़ दिया जिन्होंने, तो उनके लिए तो एक अच्छा मौका है, खेलें, प्रदर्शन करें और थोड़ा सा अपने काम से फ्री होकर जब ये सब खेलने में ध्यान जाता है तो थोड़ी सी टेंशनें कम रहती हैं। तो अच्छा है, अच्छा इनिशिएटिव है, हर साल होना चाहिए मेरे हिसाब से तो।